कहानी पंक होते तो इसकी लेखी का है अंजुखर बंदा आज फिर वही उदासी मेगा फ्लैट की बालकनी में आकर खड़ी हो गई मंद मंद हवा उसके खुले बालों से अठखेलियां करने लगी समीर को ये उसके बालों की ये अठखेलियां करना बहत पसंद थी वो कार ड्राइब करते हुए अकसर खड़ी की का शिशा खोल देता ताकि खुली हवा आकर मेगा के बालों से खेल सके मेगा जला जाती अरे शिशा क्यों खोल दिया मेरे सारे बाल खराब हो जेंगे और मेरा मेकप भी बंद करो शिशा इस पर समीर पहले तो मुस्कूराता और फिर खिल खिला कर हस पड़ता अरे यार दुबारा बाल बना ले ना तम्हारी ये खुबसूरा जल्फे हवा से खेलती हुई कितनी प्यारी लगती है इन्हें योही खेलने दोना और समीर शारारत से गुन गुना उटता मेगा जबरदस्ती शिशा बंद करवा देती पर समीर का गुन गुना ना रास्ते बर जारी रहता आज निहा के घर पाटी थी मेगा को पाटीस में जाना जितना पसंद था समीर उतना ही इस पाटीस से दूर भागता था और फिर भी कभी कभी मेगा का दिल रखने के लिए उसके साथ चल पड़ता मेगा को जंदगी का हर पल उमंग से जीना पसंद था और इसके विपरीद समीर को घर बैटना मेगा को वो स्टेटस सिंबल पसंद था और समीर को साथ गी भले ही दोनों का प्रेम विवा हुआ था पर दोनों नार्थ पॉल और साथ पॉल की तरह विपरीद धुरूओं की तरह ही थे समीर और मेगा एक ही कॉलेज में पड़ते थे लेकिन कभी एक दूसरे से बात नहीं हुई थी समीर की लियाकत और शराफत के सभी कायल थे एक दिन कॉलेज की कैंटीन में चाय पीते हुए समीर के दोस्तों में से सबसे शरारती दोस्त उज्वल ने दूसरे दोस्तों को चैलेंज किया ओचैलेंज ये था कि जो सामने गृप में बैठी लड़कियों में से किसी एक को गुलाब देगा उसकी एक महीने की चाह का बिल मैं भरूँगा सब हो कर हस पड़े समीर इन बचकानी बातों से सदा दूर रहता था उज्वल ने उसे चैलेंज किया तो वो तैश में उठकर लड़कियों की टेबल की और बढ़ गया पर घबराहट में कुर्शी से उठती हुई मेगा से टकरा गया हडबराहट में उसने मेगा को सौरी कहा और गुलाब उसकी और बढ़ा दिया लड़की के ग्रुप में जूरदार सीटी बजी की आवास के साथ ही उन्होंने समीर को कंधे पर उठा लिया ये सब इतनी जल्दी हुआ कि समीर को कुछ सोचने समझने का अफसर ही न मिला मेगा पहले तो कुछ समझी नहीं और जब समझ आई तो खूब असी और इस तरह मेगा और समीर एक दूसरे के करीब आ गए घरवालों को पता चला तो उन्हें भी ये जोड़ी खूब जची समीर की नोकरी लगते ही दोनों प्रणय सूत्र में बंद गए समीर सुभा आफिस जाता देर शाम ठका मानदा घर लोटता मेगा ने बोरियत से बचने के लिए दो-तीन किटी पार्टिस जोईन कर लिए मेगा रविवार को कहीं जाए समीर को ये कताई पसंद नहीं था वो चाहता था कि छुट्टी वाले दिन मेगा पूरा समय उसी के पास रहे मेगा को पार्टिस छोड़ यूँ घर में बैठना बोरिंग लगता पर समीर का दिल रखने के लिए वो रविवार को कहीं जाना अवाइट करती थी अगर कहीं जाना भी पढ़ जाता तो समीर मूँ फूला कर बैठ जाता और दोनों का पूरा रविवार बर्बाद हो जाता हाँ समीर महिने में एक आदबार शनिवार की लेट नाइट पार्टी में मेगा के साथ जरूर चला जाता ताकि दोनों दोस्तों के साथ कुछ समय बिता सके मेगा के वहवार में कोई फरक ना आया उससे तो ये सब जंजटी लगते इसलिए उसने फोल्डे मेड रखकर सब जंजटों से मुक्ति पाली पर समीर को ट्यारा के प्रती उसकी ये रुखाई बिलकुल भी बरदाश्ट नहीं होती थी इसी बात पर अकसर दोनों में कहा सुनी भी हो जाती सुनो अब तुम मा बन गई हो तुम्हें अपने अधिक समय ट्यारा को देना चाहिए समीर की इसी बात पर मेगा उखड जाती और गुसे से दंदनाती हुई बेडरूम में चली जाती और रोते रोते सो जाती या फिर तयार होकर पार्टी में चली जाती दोनों ही सूर्तों में ट्यारा ही सफर करती एक दिन बात इतनी बढ़ गई कि समीर पंदरा दिन की छुटी ले ट्यारा को अपने होम टाउन उसके दादा दादे के पास ले गया समीर ने ट्यारा को मेंटरी तयार करने की कोशिश की और मामा आब बाद में आ जाएगी समीर ने ट्यारा को प्यार से समझाया तो वो मान गई मेगा उस समय गुस्से से इतनी भरी बैठी थी कि उसने एक बार भी दोनों को नहीं रोका जाते जाते टियारा मेगा के पास आई और उसे लिपटते हुए बोली अमा आप भी जल्दी आजा ना नन्नी बच्ची का स्ने भी मेगा को भीगो नहीं पाया दो दिन तक मेगा गुस्ते में रही तीसरा दिन शुरू होते ही खाले घर उसे खाने को दोड़ने लगा बेचेन होकर वो बाहर बालकनी में आकर खड़ी हो गए पार्क में खेलते बच्चों को देख बर्बस ही उसकी आँखे भर आई वो कितनी दीर तक उन्हें नहारती रही और टप टप आँसू उसके चेहरे को भीगोते रहे मंद मंद बहती हवा उसे चूख कर मानो समीर के प्यार की याद दिला रही थी उसने उड़ती जुल्फों को प्यार से यूं सहलाया जैसे समीर सहलाया करता था उसने खुली जुल्फों में ही आँसू भरी आँखों से सेल्फी खीची और समीर को सेंड कर दी सेल्फी के नीचे लिखा पंख होते तो उड़ाती रे समीर जैसे उसके मैसेज का ही इंतजार कर रहा था उसने चट बड़ा सा दिल उसे सेंड किया और साथ ही प्यारी से समाइली भी मेगा के उदास चेरे पर भी समाइल आ गई इतने में ही समीर का फोन भी आ गया मेगा के हेलो बोलते ही समीर धीरिस से फुस फुस आया मिस यू समीर मिस यू टू कहते हुए मेगा की रुलाई फूट पड़ी सबीर ने प्यार से कहा सुनो जल्दी आजाओ हम सभी को तुमारे इंतजार है इस बार दिवाली सभी यहां मिलकर मनाएंगे अचलो टियारा से बात करो हलो टियारा बिटा मम्मा कल ही आ रही है तुमारे पास हमेशा के लिए